सूर्य, बुध और शुक्र, इन तीनों ग्रहों की जो युति है वो हमारी जन्म कुंडली में एक बहुत बड़ा राजयोग भी बनाती है और एक बहुत बड़ा दोष भी बनाती है। आइए इस वीडियो के माध्यम से समझते हैं। अब सबसे पहले बात करते हैं राजयोग के ऊपर। देखिए, तीनों ही जो ग्रह हैं वो शुभ ग्रह हैं। इनमें से दो ग्रह जो है वो नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं, यानी कि शुक्र और आपका बुध। अब शुक्र जो है वो लग्जरी लाइफ का कारक है, हर तरह के जीवन में मिलने वाले सुखों का कारक है। बुध जो है वो व्यापार का कारक है, नौकरी का, नौकरी में स्थिरता का कारक है। सूर्य भी सरकारी नौकरी और स्थिरता का कारक है और स्टेटस का भी कारक है। तो इन जो तीनों ग्रहों की युति है वो हमारे व्यापारिक नौकरी के कर्म से संबंधित बहुत अच्छा लाभ और बहुत अच्छा राजयोग देती है। अब इसका दोष कैसे है? देखिए, इन तीनों ग्रहों में अगर हम शुक्र को छोड़ दें तो बुध और सूर्य दोनों ही वैवाहिक जीवनों के लिए थोड़े से अशुभ हो जाते हैं, क्योंकि बुध जो है वो एक नपुंसक ग्रह है, शारीरिक दुर्बलता को भी दिखाता है, साथ में डुअल मैरिज, दो विवाह या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की तरफ भी ले जाता है। दूसरा कि शुक्र सूर्य जो है वो हमारे जीवन में विवाह से संबंधित सुखों में डिले करता है, देरी लाता है और कहीं ना कहीं उसको काटता भी है। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो युति है वैवाहिक तौर पे हमें अड़चने पैदा भी करती है। अब हमारी जन्म कुंडली में ये कैसे बनी है, ये बनी है कि नहीं बनी है, क्योंकि ये जो युति है, अभी हमने दोष नहीं कहा है, राजयोग नहीं कहा है, क्योंकि पहले ये युति बनती है, उसके बाद ये दोष बनता है, एक राजयोग बनता है, और वो कैसे और किस क्षेत्र में बनता है उसको भी देखना है, क्योंकि लगन, नवमास और दसमास, इन तीनों जन्म कुंडलियों के अंदर अगर हम देखेंगे तभी हमें पता चलेगा, क्योंकि लग्न क्या है, हमारे पूरे जीवन का सार है। नवमास हमारे वैवाहिक जीवनों को बताता है, दसमास हमारे कर्म से संबंधित चीजों को बताता है। तो अगर ये युति, जैसे मैं इस वीडियो में पूरा स्टेप्स बताता हूं, अगर ये युति जो है वो नवमास में जाके कहीं ना कहीं अशुभ हो रही है तो वैवाहिक जीवनों पे अड़चने आएगी। अगर ये युति जो है वो दसमांश कुंडली में जाके अशुभ हो रही है तो व्यापारिक जीवनों में भी अशुभता आएगी। तो आपको ये समझना है कि इसे हम कैसे प्रेडिक्ट करें। सबसे पहले इस जन्म कुंडली के ऊपर मैं इसको प्रेडिक्ट करके बताता हूं। इस जन्म कुंडली में सप्तम घर पे बनी है। अब सप्तम घर पे बनी है तो यहाँ पे क्या हो सकता है, वैवाहिक जीवनों में अड़चने भी आ सकती है और व्यापारिक तौर पे आदमी बहुत अच्छा हो सकता है। अब इसको कैसे प्रेडिक्ट करेंगे, देखिए सबसे पहले आपको इन तीनों ग्रहों की डिग्रियों को देखना है कि इन तीनों ग्रहों की डिग्रियों के अंतराल कितने हैं। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम सूर्य को देखते हैं, 20 डिग्री रेवती नक्षत्र में बुध का नक्षत्र है, मीन राशि के अंदर आता है ये नक्षत्र। मीन राशि एक द्विस्वभावी राशि है, एक नैसर्गिक शुभ राशि ही है, क्योंकि ये जो राशि है वो जल तत्व राशि है जो बहुत अच्छी होती है। इसके बाद आता है आपका बुध 20 डिग्री का रेवती नक्षत्र में, यानी कि दोनों के दोनों ग्रह जो हैं वो 20 डिग्री के रेवती नक्षत्र में हैं।
इसके बाद आता है शुक्र। शुक्र भी 20 डिग्री का है रेवती नक्षत्र में, यानी तीनों ही ग्रह एक ही डिग्री पे हैं। तो अब ये या तो राजयोग है या ये फिर दोष है। अब जन्म कुंडली में सप्तम घर में पड़ा है तो इसका मतलब कि व्यापार और नौकरी के क्षेत्र में तो बहुत बड़ा राजयोग बन जाता है, क्योंकि दशमेश जो है वो बुध है, वो सप्तम घर में आके नीच का तो हुआ, लेकिन शुक्र ने उसका नीच भंग बना दिया। शुक्र जन्म कुंडली का नवमेश है, इसका तात्पर्य क्या है कि व्यापार में ये व्यक्ति बहुत अच्छा कर सकता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम कर सकता है और हर तरह से अपना व्यापार के ऊपर एक बहुत बड़ा रुतबा जो है स्थापित कर सकता है, क्योंकि इस जन्म कुंडली में तीनों के तीनों एक ही नक्षत्र में आ रहे हैं जन्म कुंडली को देखने के अनुकूल। अब अगर हम वैवाहिक तौर पे देखते हैं तो भाई नवमेश शुक्र जो है वो उच्च का हुआ है, यानी कि नवम घर यानी सेकंड मैरिज है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, इसका मालिक जो है वो आपका उच्च का हुआ है सप्तम घर में, तो एक परेशानी हो गई है। दूसरा कि यहाँ पे जन्म कुंडली के अंदर बारहवां घर जो खर्चे हैं, डिले हैं, देरी है, उसका मालिक सूर्य जो है जन्म विवाह के लिए अशुभ होता है, वो आके बैठ गया है सप्तम घर में, तो विवाह में देरी करता है, दूर विवाह करवाता है, ये सारी अड़चने करता है। या अगर हमारा कोई प्रेम संबंध है तो हमें खुद ही अपने आप ही उसे पीछे कर देगा कि भाई ये हमारे से बस की नहीं होगा। और बुध यहाँ पे जो है वो दशमेश है और यहाँ पे आके नीच का हुआ है, तो इसका नीच भंग तो बना है शुक्र और बुध का। तो यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे क्या हुआ है कि आपके विवाह में डिले है, यानी कि अगर आप जल्दी विवाह करते हो तो आपको अड़चने आ सकती है या विवाह टूट के दो विवाह के योग बन सकते हैं, क्योंकि जन्म कुंडली में इस तरह से। अब व्यापार के लिए तो बहुत अच्छा हुआ और यहाँ पे विवाह के लिए जो है अड़चने पैदा हो। इसी चीज़ को हमें कंफर्म करना है नवमांश और दसमांश के द्वारा, क्योंकि जितना हमने सोचा है, देखा है, अब इस पे दृष्टियां भी है, जैसे कि मान लीजिए कोई ग्रह की दृष्टि आ रही है, अब हम सब अपनी अपनी जन्म कुंडलियों में इसको कैसे प्रेडिक्ट करेंगे वो इस तरह से देख सकते हैं। अब हमने देखा है कि भाई सर्वाष्टक वर्ग में कितने पॉइंट बन रहे हैं जिस भाव में ये युति बन रही है। सप्तम भाव में बन रही है तो इसका तात्पर्य क्या है, अट्ठारह पॉइंट बन रहे हैं, बहुत ही कम है। इसका मतलब वैवाहिक जीवन में अड़चने हैं। और दसम घर में जो है वो बन रहे हैं बत्तीस पॉइंट, यानी कि कर्म यानी व्यापार की अगर हम बात करते हैं तो बत्तीस पॉइंट बन रहे हैं, लेकिन इसी भाव में अठारह पॉइंट है तो व्यापार में भी कमजोरी आ रही है। लेकिन व्यापार किसी और के नाम का हो सकता है, पिता के नाम का, माता के नाम का, या फिर हमारा जो आ, हमारा सरनेम जो चल रहा है उसके नाम से भी हो सकता है, तो वहाँ पे भी हमें लाभ मिल सकता है। तो यहाँ पे हम ये विवाह तो हमारा ही होना है, हमारे खानदानी विवाह तो है नहीं, तो इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि विवाह के ऊपर हमारे को अभी तक जितना पता चल रहा है कि अड़चने यहाँ पे नजर आ रही है, यानी कि ये जो युति है यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। अब इसको हम क्या करेंगे कि नवमांश में जाएंगे, तो नवमांश कुंडली में जब जब हम इसे देखते हैं तो छठे घर में बन गई है मकर राशि में। वैसे तो मीन राशि का जो है आ, मकर नवमांश सातवां नवमांश है, बहुत शुभ होता है सातवां नवमांश, यानी कि चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो ये जो है वो आपका सातवां नवमांश बहुत शुभ होता है। और यहाँ पे जो भाव है वो छठा है, तो यहाँ पे लाभ नहीं, छठा घर मतलब डिले, परेशानियां, विवाह में अड़चने, लेकिन छठा घर नौकरी के लिए, कर्म के लिए, अर्निंग के लिए बहुत बढ़िया है। तो इसका तात्पर्य क्या है कि हमें लाभ का योग बना रहा है। अब इसे हम दसमांश में जाके देखते हैं। अब दसमांश कुंडली के अंदर अगर हम देखते हैं तो ये जो युति है वो बन रही है आपके पंचम घर में, टैलेंट के घर में।
आपकी गुणवत्ता के घर में। वैसे तो ये दसवें घर में कर्म का आठवां है, लेकिन पांचवा घर गुणवत्ता का भी है, इसका मतलब आपको यहाँ पे लाभ भी हो रहा है। तो ये युति जो है वो व्यापार के लिए बढ़िया है और आपके यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं विवाह के लिए तो बहुत ज़्यादा अड़चने देने वाली युति बन गई है। तो हमने इस कुंडली के माध्यम से ये देखा कि ये तीनों ग्रहों की जो युति है, अब देखिए ये तीनों ग्रहों की जो युति है वो शारीरिक दुर्बलता भी पैदा करती है। सप्तम घर में बन रही है तो शारीरिक दुर्बलता पैदा करेगी। उसके लिए आपको जन्म कुंडली में आठवां घर जरूर देखना है। इस जन्म कुंडली में देखते हैं तो आठवें घर में मंगल राहु बैठा है। अगर आपकी जन्म कुंडली के आठवें घर में कोई कमजोर अशुभ ग्रह पड़ा है, जैसे शनि पड़ा हो, विवाह के लिए गड़बड़ होता है वो, क्योंकि आठवां घर क्या है, सेक्सुअल प्लेजर का है, उसमें राहु पड़ा हो, केतु पड़ा हो, तो आप ये कह सकते हो ये युति जो है वो हमें शारीरिक दुर्बलता भी पैदा करेगी, जो हमें कहीं ना कहीं अड़चने पैदा करेगी, जो हमें परेशान कर सकती है विवाह के लिए। तो इस युति को हम इस तरह से फलित कर सकते हैं। अब ये युति बन गई है, अब इस कुंडली में ये एक तरह से देखा जाए तो विवाह के लिए तो दोष बन गया है और व्यापार और नौकरी के लिए जो है एक राजयोग बन गया है। तो इसे कैसे हैंडल करेंगे हम अपने जीवन में? देखिए सबसे महत्वपूर्ण है कि अगर हम विवाह कर रहे हैं तो इस कुंडली के माध्यम से तो विवाह डिले हो रहा है, तो हम ये कोशिश करें कि भाई हम अपनी उम्र के उनतीसवें तीसवें वर्ष में विवाह करें, जिससे कि हमें लाभ हो कि भाई हम मैच्योर हो जाएं। दूसरा है कि विवाह के समय में दो चार साल तक हम इन तीनों ग्रहों के दान पुण्य करें, जिसका हमें लाभ मिले। दूसरा कि जब हमें दो तीन साल के अंदर हमारा विवाह थोड़ा सा अच्छा हो जाए, हमें कॉन्फिडेंस आ जाए, तब हम इस युति को व्यापार के तौर पे लाके इनके रत्न पहन सकते हैं। सबसे पहले ही ना पहने, क्योंकि वो आपको हर तरह से परेशान कर सकती है, चाहे वो शारीरिक दुर्बलता देके नपुंसकता वाले योग लाएं, या फिर आप ये माने कि आप बहुत अच्छे हैं लेकिन पत्नी आपसे सेटिस्फाई नहीं हो, या कुछ भी कारण हो सकते हैं, क्योंकि आपको अपनी जन्म कुंडली में सप्तम घर में ये युति बन गई है। अगर यही युति हमें दोष में व्यापार घर में बनती, मान लीजिए कि दसमांश कुंडली में ये आठवें घर में चली जाती और सप्तम घर में नवमांश में सप्तम में होती, तो हम क्या कहते कि भाई ये कर्म के घर में बन गई है, यानी कि दसमांश में, यानी कि व्यापार के तौर पे हमें दोष मिलेगा। तो हम क्या करते, उसके क्षेत्र में हमें दसवें घर के अंदर बैठे हुए ग्रह को देखना पड़ता। अभी हम आठवें घर को, क्योंकि ये सेक्सुअल प्लेजर है, विवाह का एक बहुत बड़ा चीज है ये, अगर ये नहीं तो फिर कुछ नहीं, क्योंकि यहाँ पे बुध और शुक्र और सूर्य इन तीनों की युति जो है इस तरह की दुर्बलता को भी ला रही है। अब मंगल अकेला क्या है, उत्तेजना को दिखाता है, राहु के साथ होने से वो उत्तेजना खारी हो जाती है। यहाँ पे जो है वो शुक्र और सूर्य दोनों की युति उत्तेजना को बढ़ाती है, तो यानी कि बुध इसमें आ रहा है तो उसमें या ये मानिए कि उत्तेजना को कम कर रहा है, काट रहा है। तो ये हो सकता है कि जातक जो है वो विवाह में अपना हंड्रेड परसेंट न दे पाए, जिसके कारण उसके विवाह में अड़चने या पैदा हो सकती है। तो आपको इस जन्म कुंडली के माध्यम से अपनी जन्म कुंडली को प्रेडिक्ट करना है कि मुझे विवाह के तौर पे राजयोग मिल रहा है या फिर कर्म के तौर पे।
अब जैसे आपको समझ में आता है उस तरह के उपाय करिए। कर्म के तौर पे मिल रहा है तो आप अगर शादी नहीं किए तो आप फिर इसके रत्न वतन पहन के आप इसका बहुत अच्छा लाभ ले सकते हैं। और शादी के समय इसको उतार के वैवाहिक जीवन का आनंद लीजिए। उसके कुछ समय बाद जब बच्चे बच्चे हो जाएं, आपकी मैच्योरिटी आ जाए, आपको लगे कि नहीं अब सब सेट है, उसके बाद ये रत्न पहन के आप फिर से कर्म के अंदर अपना लाभ ले सकते हैं। तो ये तो होता है इसका फलादेश कैसे किया जाता है। और हमारे इस YouTube channel पे 500 से भी अधिक हमने इस तरह के वीडियोस बनाए हैं जो पूरे के पूरे ट्यूटोरियल बेस हैं, आपको बहुत अधिक लाभ देंगे और उनको आप सीख सकते हो। kp astrology, वैदिक ज्योतिष, एस्ट्रो वास्तु, हर जो टॉपिक है उसके ऊपर हमने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताएं। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।